हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? Archana किचन एंड ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, आज हम गाजर का हलवा ना तो घंटों मेहनत करके इसे घिसेंगे और ना ही घंटों पकाएँगे। आज बहुत आसान तरीके से हम गाजर का हलवा बनाएँगे और इसे इतना मेरे पास एक के जी से थोड़ा ज़्यादा गाजर है, सवा के जी है, तो इतना गाजर घिसने में मुझे कम से कम आधा से पौन घंटा लग जाएगा। लेकिन आज मैं इस कद्दूकस से गाजर को नहीं घिसूंगी, आज मैं अपने फ्रूट प्रोसेसर में गाजर को आपको घिस करके दिखाऊंगी कि ये फ्रूट प्रोसेसर जो होता है ये वर्क करता है या नहीं। तो मेरे पास ये जो फ्रूट प्रोसेसर है ये बहुत पुराना है, तो ये इसका पार्ट है, तो ये काफ़ी पुराना हो चुका है, मेरा जंक भी लग गया है। तो मैं भी इस सीज़न में पहली बार ही इसे इस्तेमाल करूँगी और इसे आसान फिट करना बहुत आसान होता है। तो यहाँ पर जो मेरा फ्रूट प्रोसेसर है आप देख पा रहे होंगे कि कौन सा है। तो इसे जो है कि इस तरह से मतलब इसका जो डंडी है अंदर डाल करके मतलब घुमा दीजिए तो ये एकदम फिट हो जाता है। और ये मेरा फ्रूट प्रोसेसर फ्रेंड एक कुछ नहीं तो दस साल ये पुराना है, तो थोड़ा ये अच्छे से रुक रुक मतलब चलता नहीं है, रुक रुक के चलता है। फिर भी मैं आपको इसी से आप मतलब पूरा वीडियो बना करके दिखाऊंगी। तो यहाँ पर हम इसे देखिए कितना आसान था फिट करना। तो अभी क्या है ना कि जो इसका पार्ट है कद्दूकस करने का वो अलग-अलग होता है। तो ये कद्दूकस करने वाला है और इसे चिप्स कटर भी हो जाता है। तो यहाँ पर हम फिट कर दिए हैं इसे और फिर उसके बाद हम एक एक करके इसमें गाजर डालेंगे, इसका ढक्कन लगा करके। और बहुत ज़्यादा गाजरों को एक साथ नहीं भर दीजिएगा। मेरे पास छोटे-छोटे गाजर हैं फ्रेंड, तो मैं इतना ही जितना इसमें अटा है उतना मतलब मैं इसमें डाल दी हूँ। तो अभी क्या है ना कि मैंने बताया नहीं कि मेरा फ्रूट प्रोसेसर बहुत पुराना है, दस साल पुराना है, तो ये थोड़ा गड़बड़ हो गया है, मतलब इसके कुछ मतलब पार्ट ढीले हो गए हैं, तो ये एक लोगों से नहीं चलता है। बस इसे एक बार हम जब हिला देते हैं ना इस तरह से तो बहुत इजीली चलने लगता है, बस एक बार ही हिलाना होता है। तो अभी आप देखिए जो मेरे पास सवा के जी गाजर है ना, इतना गाजर घिसने में एक से डेढ़ मिनट का ही टाइम लगता है, और बल्कि बहुत ज़्यादा लगा तो दो मिनट, पर दो मिनट नहीं लगते हैं, तो एक से डेढ़ मिनट में ही एक के जी गाजर आपका इसमें घिस जाता है। तो आप देख रहे हैं कितना इजी तरीका है ना घिसने का ये। तो ढीला होने की वजह से हम मतलब दो लोगों का हाथ लगाना पड़ रहा है, वरना ये जब सही था तो ये अकेले ही मैं, मैं इसमें मूली, गाजर और चिप्स काटती थी। तो अभी देखिए, अभी मैं आपको टेक्सचर दिखाऊंगा, सॉरी दिखाऊंगी कि इस जो गाजर जो है वो घिस करके कैसे निकलते हैं।
ये जो है मेरा गाजर घिस गया है और ये जो आज मैंने वीडियो ये गाजर फ्रूट प्रोसेसर में घिसा है ना, इसे मेरी फ्रेंड ने कहा था कि मैं उसे बताऊँ तो मैंने ये वीडियो ही बना डाली कि सभी कोई देख लेगा। काफ़ी यूज़फुल होता है ये फूड प्रोसेसर, इसमें बहुत सारे काम होते हैं, जैसे आप देख पा रहे होंगे टेक्सचर इसका। तो ये फ्रूट प्रोसेसर में चिप्स भी कट जाता है, आटा भी गुथ जाता है और जूस वगैरह सब कुछ निकल जाता है। तो तो ये फ्रूट प्रोसेसर काफ़ी मतलब यूज़फुल है। हमारे घर, किचन के बहुत सारे काम ये बहुत ईज़िली मतलब कर देता है। तो हमारी टाइम की भी बहुत ज़्यादा बचत हो जाती है अगर हमारे पास ऐसा एक फ्रूट प्रोसेसर हमारे घर में होता है।
फ्रेंड, ये आज की जो वीडियो है ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। मेरी एक फ्रेंड की डिमांड थी, उन्होंने कहा था कि मैं अपने फ्रूट प्रोसेसर में उन्हें कद्दूकस करके दिखाऊं, तो मेरा फ्रूट प्रोसेसर भी थोड़ा सा गड़बड़ी था, लेकिन फिर भी काम हो गया मेरा। तो आज की जो वीडियो है वो मेरी फ्रेंड की डिमांड पर बनी है और गाजर का हलवा भी मैं बहुत इजी तरीके से बनाऊँगी और इस तरह से भी बना हुआ गाजर का हलवा बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए आगे की रेसिपी देख लेते हैं।
सो फ्रेंड, हम यहाँ पर पहले से ही एक के जी दूध को का तीन हिस्सा कहिए तो मतलब जला दिए हैं, आधा से थोड़ा ज़्यादा। और इससे जो है कि गाजर का हलवा बहुत ज़्यादा जल्दी बन करके रेडी हो जाता है हमारा, अगर दूध को पहले से ही पका करके रखे रहें। तो इसी दूध में मैं जो गाजर अभी घिस करके रखी हूँ फूड प्रोसेसर में, मैं उसे डाल दे रही हूँ और इसे कम दस मिनट तक आपको इसमें इसी दूध में आपको पकाना होगा गाजर को। और यहाँ पर हलवा बनाने के लिए आज हम घी और किसी भी तरह के वेजिटेबल ऑयल का प्रयोग नहीं कर रहे हैं फ्रेंड। अगर आपके घर शुद्ध घी अरे सॉरी शुद्ध दूध आता है ना, गाय का हो या भैंस का, तो आप इस तरह से एक बार बना ज़रूर बनाइएगा और आप देखिएगा इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आप घी नहीं डाले हैं फिर भी आपको लगेगा कि आपने देसी घी में बनाया है। बहुत स्वादिष्ट गाजर का हलवा बनता है इस तरह से और हमें ज़्यादा टाइम की भी मतलब नहीं लगता है। और यहाँ पर जो है कि मैं दस मिनट तक इसे मैं भूनी हूँ इसी दूध में, तो दस मिनट मेरा हो गया था फ्रेंड। तो अभी क्या होगा ना, हमारा जो है कि गाजर फिफ्टी परसेंट तक पक गया है। तो क्या करेंगे, अब हम इसमें चीनी डालेंगे। तो हमें फ्रेंड चीनी तुरंत नहीं डालना है, पहले आप आपने जो गाजर है उसे अच्छे से गला लीजिए, पका भून लीजिए, फिर जो है कि आप इसमें चीनी डालिएगा। तो हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी लिए हैं और आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग चीनी लीजिएगा। एक के जी मतलब अगर आपका गाजर है तो इसमें एक कटोरी चीनी आपका लग जाएगा।
करीब, और वैसे आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं थोड़ा सा ज़्यादा चीनी डाली हूँ क्योंकि मेरे यहाँ चीनी थोड़ा सा मतलब हलवा वगैरह थोड़ा मीठा पसंद करते हैं फ्रेंड। तो चीनी में जो आप, मैंने अभी आप काला काला देखे थे ना, वो लौंग था। मैं हमेशा चीनी में लौंग डाल करके रखती हूँ, उसे चींटी वगैरह नहीं चढ़ती हैं डब्बे में। तो अब चीनी डालने के बाद भी आपको करीब दस मिनट गाजर का हलवा इस तरह से पकाना होगा और आपका गाजर का हलवा रेडी हो जाएगा दस मिनट में। तो टोटल आपके बीस मिनट का टाइम लगा है और दूध आप जब भी अपना काम कर रहे हो तो उस टाइम में आप अपने दूध को पका सकते हैं कि किचन में काम कर रहे हैं और दूध को चढ़ा दिए, अपना पक रहा है। और फिर हलवे में डालने के लिए यहाँ पर हम ड्राई फ्रूट लिए हैं और ड्राई फ्रूट को भी आप देख रहे होंगे ना, चाकू से नहीं काटे हैं फ्रेंड, सीधे ये जो बट्टा होता है जिसे अदरक वगैरह कूटते हैं, मेरा थोड़ा सा बड़ा है तो मैं उसी से इसे तोड़ ले रही हूँ। तो यहाँ पर चाकू का भी इस्तेमाल नहीं की हूँ। तो देखिए आज मैंने आप लोगों की कितना, कितनी सारे समय की बचत कर दी है इस तरह से, तो मेरे भी समय की बचत हुई है। वैसे तो मैं गाजर हमेशा हाथ से ही घिस करके हलवा बनाती हूँ, क्योंकि जो कद्दूकस करके हलवा बनता है ना उसका टेस्ट एकदम अलग होता है। तो मुझे कद्दूकस करके गाजर का हलवा खाना पसंद है और मैं कोई तरीका नहीं अपनाती हूँ, मैं हमेशा हाथ से ही कद्दूकस करती हूँ गाजर को। तो आप देख रहे हैं मेरा हलवा एकदम बन करके एकदम रेडी हो गया है। टेक्सचर देख लीजिए और आप कलर देख लीजिए, उसी से पता चल जाएगा कि हमारा गाजर का हलवा कैसा बना है। तो फ्रेंड आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा कि आप लोगों को मेरा आज गाजर का हलवा बनाने का रेसिपी कैसी लगी आप लोगों को, पसंद आई या नहीं आई। पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर न्यू होंगे फ्रेंड तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर जो गाजर है वो कितना प्यारा कलर आया है कि मैं खुद ही देख रही हूँ इसे, और किसी भी तरह के कलर का कोई इस्तेमाल नहीं हुआ है और बिल्कुल एकदम नेचुरल लाइट में मैंने ये मतलब वीडियो शूट किया है। सिर्फ खिड़की खोले हैं, आप देख पा रहे होंगे, आपको रोशनी दिख रही होगी थोड़ी बहुत किचन में एक साइड से आ रही है। तो सुबह के टाइम में मैंने ये हलवा बनाया है, तो हलवा बहुत स्वादिष्ट बना था फ्रेंड, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरह से। और मैं भी अपना एंजॉय कर लेती हूँ और आपको बताती हूँ कि गाजर का हलवा कैसा बना है। तो गाजर का हलवा तो वैसे बहुत स्वादिष्ट होता है, लेकिन जब इस तरह से बना हो गाजर का हलवा बिना मेहनत का तो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और जल्दी जल्दी खाने का मन करता है। तो फ्रेंड ठीक है, आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।